बहुत स्वागत है जे प्रताप सिंग जी आपका EBP गंगा पर सबसे फेला सवाल मेरा यही है कि देखे आज 11 और जिलो में 18 प्लस के लिए वैक्सिनेशन शुरू हो गया है वैक्सिन की सप्लाई जो हमको प्राप्ट हो रहा है उसी के आधार पर हमने जिला चिकेट साले में हमने अपना जनपदों में अपना हमने 18 जनपद अभी टैग किये हैं जैसे आपने खुट बोला कि 7 जनपद पहले और 11 जनपद अभी जोड़ा हमने जी यह आज से प्रारम ह हमको तीन लाग पचास जार कोवी शील प्राप्ट हुआ उसी के आधार पर हमने बढ़ा है अब आगे जैसे हमको सप्लाई और मिलेगा सप्लाई के लिए हमने पहले सी अडवांस पैसा हमने जमा कर रखा है दोनों जगे कोवी शील और को वैक्सिन के आँ जैसे हमको अत्र कोई विदेश से कोई भी कंपनी अगर आइसी मार के प्रामड़ता पर ख़रे उतरने के बाद वो सप्लाई देना चाहता है तो उस सप्लाई में कितना रेट है और कितनी डिलिवरी होगी वह हम देखते वे उसको भी हम डे देंगे मिल्कुल यानी तमाम प्रियास सरकार की तरफ से किये जा रहे हैं इसी बीच देखी सवाल जी प्रताप सिंग्जी व्यवस्थाओं को लेकर भी खड़े हो जा रहे हैं हाला कि देखी लगातार सरकार कोशिश कर रही है और वैक्सिनेशन का ये महा भ्यान चल रहा है लेकिन फिर भी जो वैक्सिनेशन सेंटर हैं वहाँ पर अव्यवस्था फैली हुई हैं कई जगा के ऐसी तस्वीरे हैं जिससे सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या वहाँ पर कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं होना चाहिए तो ऐसी तस्वीरे रिपीट ना हो इसके लिए क्या कु स्लोट और दिन मिलेगा जी उसी साफ से आप वहां पर आईए बगर बहुत सारे लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं तो लोग पहुंच जाते हैं यही सोचके कि जैसे हमने 45 प्लस में अलोग किया था वोक इन अपने आधार काट को लेके वोक इन करके अपना लगा अधर हैं यह काम करते सब को हम लोग ने आजी सुबह समझाया है कि भीड भार बिल्कुल नहीं होना चीए उनको समझाये कि कैसे उनको पंजिकरित करना होता है और पंजिकरित के बार जब उनका समय आएगा उनको जो पॉर्टल में दिन दिया जाएगा और समय सार्नी दी ठीक है जै प्रताप सिंग जी और देखिए उमीद रही करेंगे कि जल से जल बाकी जिलों में भी शुरू हो जाए और ये जो अविवस्था हैं जैसा आप बता रहे हैं ये अब आगे ना हो लोग जागरुख हो पाएं इसके साथी साथ देखिए सवाल होस्पिटल्स को ल देखिए थोड़ी बहुत कमी तो सब जिगे रहेगी जब आप एक महमारी के सामना कर रहे हैं जी वो भी एक ऐसा महमारी जो पिछले साल उसका रूप अलग था इस साल उसका पूरी तरह से परिवर्टित होके उसका म्यूटेटेट रूप जो आज हमारे सामने आया है उसन हमारे बहले से ही बहुत से बैट जो हमने तयार किये थे का पिछले साल भी किये थे और इस बार वी हमने बेट काफी बढ़ाए उत्तरपरदेश में वागर फिल वी ऐसे बहूत सारे में हमारे हैं जो विताव ऑगसेजन है जिद पिछले बार ऑखीजन पर और आवशकता न केंद रिट करके उसको आवंटें किया हर राज्य को तो हमको भी उसको लगाता है हम उन इसके हैं करेंग के मादियम से यह new बेट की उपलब्सता उतनी नहीं है जितना पेशेंट्स आ रहे हैं क्योंकि वह बेट हमारे पास है बगर वह ऑक्सिजन से उसाहित नहीं है वह वितावड ऑक्सिजन ने लग उसे होता है तो हमने ऑक्सिजन कॉंसेंटेटर भी मंगवाए हैं जी चेंड सरकार में हमको 15,000 अ हो भी आ जाएगा काफी मात्रा में वह ऑक्सिजन कॉंसेंट्रेटर हम ग्रामी छेत में अपने डिस्टिक होस्पिल अपने पर हर जगे पर हम उसको पहुंचाएंगे ताकि अगर सिलिंडर नहीं है तो कॉंसेंट्रेटर से भी हम उन बेट का उपलब कराके और संक्या कम कर बिल्कुल क्योंकि ऑक्सिजन की कमी की वजह से लोगों की जान भी जा रही और यही वजह है कि देखे संक्रमन जरूर घट रहा है लेकिन जो मौत का आंकड़ा है वो बढ़ता हुआ नसर आ रहा है अब देखे जेपरताब सिंग जी दूसरी लहर में हमने कई सबक सीखे है सबक ये भी सीखा है कि अस ताई अस्पताल अब बनाय जा रहे हैं लकनौ और वारानसी में कोविड अस्पताल बनाय गए तो सवाल ये है कि क्या डियाडियों के जैसे अस्पताल हम सभी 75 जिलों में बना सकते हैं कि ऐसा कुछ प्लाइन कर सकते हैं ताकि अगर गामीर इला पहल किया गया था कि DRU के मादियों से सेना के मादियों से वारानासी और लखनौ जो हमारे दो जन पर बहुत हाई केस लोड है और इन में बीएच्चु की केंपस में और यहां हमारे लखनौ में अवर्चिल्फ क्राइम में जमीन थी दोनों जगें बनाने में आसान थी और व बहुत हुआ है अच्छी वीस्था है है कि हर जन развит ね में ऑफना भरती हो रहे है है अच्छी व्यस्ता है मगर iez अब करने जा però कर जृएंगा तो इस तरह करकर alors जन पर में हम थे यार कर रहें और इस ताइव को हम आगे बढ़ाइंगे है ।이 के हम अब गंगें एक स्षाध क तो जो ऐसे प्रयास हैं क्या इस बारे में विचार सरकार कर रही है ताकि तमाम 75 जरों में ऐसी परिशाली लोगों के सामने ना आए ऐसे कुछ हमारे पास प्रस्ताओं भी आया है बड़े-बड़े कंपनियों के दवारा प्रस्ताओं आ रहे हैं जो मदद करना चाहती है उत्तर प्रदेश को गोर्गपूर में भी जमीन ढूंडा जा रहा है अगर परियाद जमीन मिल जाएगा तो इसी तरह का वेवस्ता वहा बाहर न रहे उसको किसी प्रकार का उपचार जरूर मिले उस स्टेडियम के अंदर या उस हॉस्पिटल के अंदर यह हम प्रयास करने हैं तो हर जगे हमारा है प्रयास सब कुछ करने की ठीक है एक और सवाल है जब पता रहे हैं कि बच्चे भी अब खत्रे में है यानि बच बच्चों के संपून टीका करन की कोई आपात यूजना है जिससे अगली लहर से बच्चों को बचाया जा सके देखे इसका अभी कोई प्रमाण नहीं है जो अभी कुछ दिन पहले हमारे जो मुख्य विग्यानिक है इस देश के उन्होंने एक आशंका जताया था कि अक्टोबर निवंबर में तीसरा लहर इसका करोना का आने की संभावना है फिर इदर हम लोग ने देखा कि दो तीन दिन के अंदर कुछ इस तरह के भी ख़बर आने लगे चैनल के मार्दियों से कि तीसरा लहर और जल्दी आ जाएगा जून जुलाई में या मैई जून में लोग कह रहे हैं जिसमें बच्चों को भी संक्रमित करने की एक डर बना हुआ है मगर इसका कोई प्रमानित नहीं है आज के दिन जो भी करोना का पेशिंट आता है क्योंकि हमारे पास उप्चार को अपना बचाओ तो हम कर सकते हैं बाकि जो दवाईया जो प्रमानित होए इस पूरे डेड़ साल के अंदर विज्ञानिक द्वारा डॉक्टर्स की टीम के द्वारा विशेशक के द्वारा उसी का हम उप्चार करते जाते हैं उसी से कहीं ठीक भी हो जाते हैं कहीं नहीं प्रिधी के होते हैं जैसे इस बार का जो हम लंगों ने देखा है कि पूरा लंग्स को संक्रमिट कर atenção कर देरा है फिछस दरु को नहीं कीया था तो इस बार भूह हम देखते हैं इसी से डॉक्टर्स की टीम हमने वी उत्तरपनेसं में एक पैनल बनाया है जी माने मुक्त्री जिसमें पीजी आई के डिरेक्टर उसके अध्यक्सता करते हैं और सभी जाने माने चेस्ट स्पेशलिस्ट और डिरेक्टर लेट के लोग तरहे हैं वह लाइन ओव ट्रीट्मेंट और आगे कैसे हमको टैकिल करना है यह वह भी अपना एड़ाइज देने जा रहे हैं जल्दी प्रधान बन्ति के फंड से भी मिल रहा है विडेश से भी मिल रहा हैं हम अपने मांने विधायक लोग बहुत बड़े पह्माने पर अपने देकre यह मान्य सांसर बी जो भी हो सकता है जी अपना कोंट्रिबिशन दे के वह भी अपने अपने जगे पर अपने का सीएची पर प्लांट लगाने के लिए उन्होंने पैसा भी दे दिया है उसके साथ ऑक्सिजन पाइपलाइन उसके साथ पूरे बिल्डिंग को ठीक कराने के लिए यह सारे चीजे हम लोग अभी से कर रहे हैं यहां बच्चों के लिए जो NICU, SNCU इस तरह के जो वेवस्ता हमारा चोड़को के वेटिलेटर होते बिल्कुल यानि आगे जो आशन का जटाई जा रही है उसको लेकर सरकार प्लानिंग कर रही है और सरकार पूरी तरीके से तयार है एक और आखरी सवाल मैं आपसे पूछ पूस्ट कोविड जो है वो बहुत ज्यादा खतरनाक हो रहा है जिसकी वजह से लोगों को परिशानी हो रही है मसलन ब्लैक फंगस यानि म्यूकोर माइकोसिस से जुड़ा खतरा भी बढ़ा है नहीं तरह की दिक्कते पैदा हो रही है तो क्या कोई रिसर्ट चल रहा है बहुत बढ़ी है जैसे कि हम आप लगातार बता भी रहे हैं अपने दर्शुकों को टीम रहेंगे जिसमें आपके साइकाटरिस भी रहेंगे फिजियो थेरेपिस भी रहेंगे और मेंटल डिसॉडर से या मेंटल प्रॉब्लम से भी जुड़ा एक डॉक्टर रहेगा क्योंकि हम लोग के सामने जो केसे आ रहें इसमें मेंटली भी आदमी बहुत परिशान हो जा रहा है अगर हलका फुलका उसको अक्सिजिन लगता है कि कम है जबकि उसका ऑस्टिजिन 95 यह 96 तब भी उसको एक डर लग जाता है जी तो एक काउंसलिंग के माधियम से साइकाटरिस भी रहेगा फिजियो तरेस्पी रहेगा मेंटल के भी डॉक्टर रहेंगे और समान बेलकुल यानि पोस्ट कोविट को लेकर भी पूरी तरीके से सरकार की तैयारी है पर